Hi everyone, this is Kaukab Yaseen from Kdigits. Friends, आज के वीडियो हमारी बिगनर्स लेवल की है और इस वीडियो में आप ये जान सकेंगे कि किस तरह से illustrator में हम एक new document को प्रॉपरली क्रिएट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये new document एक सिंगल पेज डॉक्यूमेंट भी हो सकता है और इसमें मल्टीपल पेजेस भी हो सकते हैं, जैसा कि आगे चलकर आप इस वीडियो में देख सकेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस टॉप मेन्यू बार के फर्स्ट ऑप्शन फाइल पर क्लिक करेंगे। As we click here हमारे सामने एक ड्रॉप डाउन लिस्ट ओपन हो जाती है, जिसका कि वेरी फर्स्ट ऑप्शन है न्यू, जिसके सामने ही आप उसका स्टैंडर्ड कीबोर्ड शॉर्टकट भी देख सकते हैं, that is Ctrl N। यहाँ पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने new document का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ हम सबसे पहले अपने इस डॉक्यूमेंट को कोई नाम दे सकते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। आप अपनी मर्जी का कोई भी नाम दे सकते हैं, बट मीनिंगफुल नेम हमेशा एक अच्छी प्रैक्टिस होती है। फ्रेंड्स, ये नाम एक टेम्प्रेरी नाम भी हो सकता है, because इस नाम को हम फाइनली उस वक्त डिसाइड कर सकते हैं जिस वक्त के हम अपनी इस डॉक्यूमेंट फाइल को अपने कंप्यूटर में सेव कर रहे होते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास है डॉक्यूमेंट प्रोफाइल, जिसके दूसरे कॉर्नर पर आप एक छोटा सा ट्रायंगुलर शेप देख सकते हैं, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर हमारे पास कुछ और ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। जैसा कि यहाँ क्लिक करने पर आप देख सकते हैं प्रिंट यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड है, लेकिन इनमें से कोई भी ऑप्शन अकॉर्डिंगली हम सिलेक्ट कर सकते हैं। अगले ऑप्शन को डिस्कस करने से पहले मैं आपको यहाँ ये दिखाना चाहती हूँ कि किस तरह से वैल्यूज़ यहाँ पर इंटर रिलेटेड हैं। लाइक जबकि प्रोफाइल में हमारे पास प्रिंट सिलेक्टेड है तो यहाँ साइज में आप लेटर देख सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करने से हमें इंटरनेशनल पेपर साइजेस के कुछ प्रीसेट्स मिलते हैं। इसी तरह से यूनिट्स में पॉइंट्स हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड है। अब अगर हम प्रोफाइल में जाकर कोई और प्रोफाइल सेलेक्ट करते हैं, लाइक मैं यहाँ पर वेब सेलेक्ट करती हूँ, तो साइज में अब हमें वेब से रिलेटेड डिफरेंट प्रीसेट्स मिलेंगे। इसी तरह से यूनिट्स में अब आप पिक्सल्स देख सकते हैं। कोई और प्रोफाइल सेलेक्ट करने पर लाइक डिवाइसेस सेलेक्ट करते हैं तो अब आप देख सकते हैं कि साइजेस में अब हमारे पास डिवाइसेस से रिलेटेड डिफरेंट प्रीसेट्स आ चुके हैं। तो इस डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए मैं प्रिंट पर स्विच बैक करती हूँ और अब आते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पर, जो कि है नंबर ऑफ आर्ट बोर्ड्स, जिनको हम नंबर ऑफ पेजेस भी कह सकते हैं। जैसा कि इस वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि ये डॉक्यूमेंट एक मल्टीपल पेजेस डॉक्यूमेंट भी हो सकता है। तो यहाँ पर मैं एक 4 पेजेस डॉक्यूमेंट क्रिएट करने जा रही हूँ, जैसा कि मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। इसके साथ ही आप यहाँ पर ये भी बता सकते हैं कि आपको इन आर्टबोर्ड्स की अरेंजमेंट किस तरह से चाहिए, कितने कॉलम्स में चाहिए और दो आर्टबोर्ड्स का दरमियानी फासला कितना होना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हम एक से ज़्यादा आर्टबोर्ड्स के साथ किस तरह से काम करते हैं तो उसके लिए आप मेरी बिजनेस कार्ड डिज़ाइन वीडियोस देख सकते हैं, जिनमें मैंने कार्ड के फ्रंट और बैक को एक ही डॉक्यूमेंट में दो डिफरेंट आर्टबोर्ड्स पर डिज़ाइन किया है। वीडियो का लिंक आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ये लिंक अवेलेबल होगा। ओके, सो अब आगे बढ़ते हैं। साइज़ को हम ऑलरेडी देख ही चुके हैं। अब बात करते हैं यूनिट्स की। यहाँ पर ये ट्रायंगुलर शेप अगेन इंडिकेट कर रहा है कुछ मज़ीद ऑप्शंस को, जैसा कि यहाँ क्लिक करने पर आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अपनी आने वाली वीडियोस में हम इन सभी यूनिट्स के बारे में डिटेल में बात करेंगे, मगर इस वक्त मैं यहाँ से इंचेस को सिलेक्ट कर रही हूँ। अब जैसा कि आप जानते ही हैं कि हमारे पास यहाँ पर ऑलरेडी डिफरेंट प्रीसेट्स अवेलेबल हैं, बट कस्टम साइजिंग का ऑप्शन हमेशा हमारे पास अवेलेबल होता है। लाइक हम अपनी मर्ज़ी की विड्थ एंड हाइट की वैल्यूज़ दे सकते हैं। जैसा कि विड्थ में यहाँ मैं 4 एंड हाइट में 6 इंचेस मेंशन कर रही हूँ। अब आप जानते हैं कि हमारी हाइट की वैल्यू विड्थ की वैल्यू से ज़्यादा है, तो ओरिएंटेशन में यहाँ आप वर्टिकल ओरिएंटेशन को हाईलाइटेड देख सकते हैं। अब अगर यहाँ से मैं हॉरिजॉन्टल ओरिएंटेशन को सिलेक्ट करती हूँ तो आप देखेंगे कि illustrator ने विड्थ और हाइट की वैल्यूज़ को स्वैप कर दिया है। और यहाँ मैं ये भी बताती चलूँ कि हम एक ही डॉक्यूमेंट के अंदर डिफरेंट साइज एंड ओरिएंटेशन के आर्टबोर्ड्स भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं स्विच बैक करती हूँ इस वर्टिकल ओरिएंटेशन पर और अब बात करते हैं ब्लीड की। ब्लीड बेसिकली कुछ एरिया होता है हमारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के बाहर जहाँ हम अपने डिज़ाइन को एक्सटेंड करते हैं। ये यूज़फुल होता है कमर्शियल डिज़ाइनिंग में फॉर बॉर्डरलेस प्रिंटिंग। अब अगर मैं यहाँ पर क्लिक करती हूँ तो आप देखेंगे कि मेरे पास टॉप बॉटम लेफ्ट राइट के लिए सेम वैल्यूज़ आ चुकी हैं because यहाँ पर ये लिंक्ड आइकन ऑन है। हम यहाँ से अपनी इन वैल्यूज़ को कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ अगर एक बार और क्लिक करती हूँ, that means कि मैंने illustrator को ये बता दिया है कि मुझे अपने इस new document के लिए 0.25 इंचेस का ब्लीड एरिया रिक्वायर्ड है। फाइनली यहाँ से हम अपनी इस सेटिंग को ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास 4 आर्ट बोर्ड्स का एक new document क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर आप हमारे इस डॉक्यूमेंट का नाम भी देख सकते हैं। ये रेड लाइन यहाँ पर शो कर रही है ब्लीड एरिया को। इसके साथ ही ये ब्लैक आउटलाइन इंडिकेट कर रही है सिलेक्टेड आर्ट बोर्ड को। लाइक अगर मैं यहाँ से इस दूसरे आर्ट बोर्ड के ऊपर क्लिक करती हूँ तो आप देखेंगे कि अब इसकी आउटलाइन ब्लैक हो चुकी है, जो कि ये शो कर रही है कि अब हमारे पास ये सेकंड आर्ट बोर्ड सिलेक्टेड है। फ्रेंड्स, हम इन आर्ट बोर्ड्स को यहाँ बॉटम एरिया से भी नेविगेट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। I hope कि आपने आज के इस लेसन से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखा होगा। अगर आप भी कुछ जानना चाहते हैं तो उसके लिए मुझे लिख सकते हैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में, या फिर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं सोशल मीडिया पर। तमाम लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। Till then take care.